तो अगर आपके भी aadhaar card में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है या दोस्तों आप लोग यहां पर बिना otp के aadhaar card download करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग को पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप लोग दोस्तों कैसे यहां पर बिना मोबाइल नंबर के aadhaar card download कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर दोस्तों कोई सा भी अपने फ़ोन में ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। जैसे आप सभी यहाँ पर दोस्तों ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोग को UIDAI लिखकर सर्च कर देना है। जैसे दोस्तों लिखेंगे, लिखने के बाद जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को aadhaar card का वेबसाइट आ जाएगा। Then आप लोग को दोस्तों aadhaar card के वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये वेबसाइट ओपन होगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप सभी से लैंग्वेज पूछा जाएगा। जो भी दोस्तों आप लोग को लैंग्वेज आता है वो आप सभी को दोस्तों लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी सारा आप सभी को दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को एक गेट आधार का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आप सभी को दोस्तों यहाँ पर गेट आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सभी दोस्तों गेट आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को आधार download का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आप सभी को दोस्तों ये वाले ऑप्शन पर नहीं क्लिक करना है। इससे दोस्तों अगर आप लोग डाउनलोड करेंगे तो आप सभी तो दोस्तों यहाँ पर OTP मांगा जाएगा, तभी दोस्तों यहाँ पर आपका aadhaar card download होगा। तो आप सभी को बिना OTP के aadhaar card download करना है तो सिंपली यहाँ पर दोस्तों ऑर्डर आधार PVC card वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि नीचे स्क्रॉल जैसे करेंगे, करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप लोग को आधार यहाँ पर PVC card यहाँ पर ऑर्डर करने का आएगा। यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को order Aadhaar and PVC card वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इनरोलमेंट ID से भी दोस्तों यहाँ पर आप लोग aadhaar card download कर सकते हैं और दोस्तों आधार नंबर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को अपना आधार नंबर इंटर कर देना है aadhaar card download करने के लिए। और दोस्तों यहाँ पर आप सभी को कैप्चा इंटर कर देना है। और यहाँ पर दोस्तों आप सभी का मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो आप सभी को दोस्तों बॉक्स पर क्लिक करके then आप लोग दोस्तों सेंड OTP वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जैसे आप सभी दोस्तों यहाँ पर OTP submit करते हैं, सबमिट करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आप सभी को दोस्तों देखने को मिल जाता है। तो आप सभी को दोस्तों ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप लोग को यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पर एग्री करके then यहाँ पर दोस्तों मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पेमेंट पर रीडायरेक्ट ले जाएगा। Then इसमें दोस्तों आप लोग UPI से, वॉलेट से या दोस्तों क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड कुछ से भी दोस्तों आप लोग यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग का aadhaar card आपके यहाँ पर एड्रेस पर डिलीवर हो जाएगा मात्र 50 रुपये में। और दोस्तों आप लोग बिना OTP का आप यहाँ पर अपना aadhaar card देख सकते हैं। तो इस तरीके से ही दोस्तों आप लोग अपना aadhaar card यहाँ पर निकाल सकते हैं, वरना दोस्तों दूसरा कोई तरीका नहीं है। तो वीडियो अच्छा लगा।